Hello guys, welcome to something foodie channel. My name is Pooja. आप हमारा वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और नीचे दिए हुए बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि हमारी सारी रेसिपीज आप तक पहुंचे। तो चलिए चलते हैं आज की रेसिपी की तरफ।
आज की हमारी रेसिपी है मिर्ची पकोड़ा। बहुत लोग इसे मिर्ची भजिया भी बोलते हैं। तो चलिए ये टेस्टी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने बड़ी वाली मिर्च ली है। ये मिर्च बहुत ही कम तीखी होती है। हमें इसे बीच से कट कर लेना है और इसके अंदर की सारी सीड्स निकाल लेनी है। हमने सारे मिर्च के अंदर की सीड्स निकाल ली है। तो चलिए अब हम इसके लिए stuffing बना लेते हैं। stuffing बनाने के लिए एक बाउल में हमने तीन टेबलस्पून भुने हुए मूंगफली का पाउडर लिया है। अब हम इसमें आधा टेबलस्पून जीरा पाउडर ऐड करेंगे। इसी के साथ आधा टेबलस्पून धनिया पाउडर, आधा टेबलस्पून आमचूर पाउडर, नमक स्वादानुसार, और इसे हल्का सा गीलापन लाने के लिए हम इसमें एक टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करने के बाद ये हल्का सा गीला लग रहा है। इस stuffing को हम मिर्च में स्टफ कर लेते हैं। हमने मिर्च को जो मिडिल से काटा है उसमें हम ये stuffing भर लेते हैं। आप देख सकते हैं हमने इस मिर्च को अच्छे से स्टफ कर लिया है। तो चलिए इसी तरह हम बाकी के मिर्च में भी stuffing भर लेते हैं। हमने सारे मिर्च को stuffing भर लिया है। तो अब हम इसके आउटर कोटिंग के लिए बैटर बना लेते हैं। बैटर बनाने के लिए हमने एक कप बेसन लिया है। अब हम उसमें आधा टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, आधा टेबलस्पून हल्दी पाउडर, आधा टेबलस्पून जीरा पाउडर, आधा टेबलस्पून धनिया पाउडर, नमक स्वादानुसार, एक टेबलस्पून तिल और आधा टेबलस्पून अजवाइन और इसी के साथ थोड़ा सा हरा धनिया। सारी चीज़ें डालने के बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका एक थिक सा बैटर बना लेंगे। हमें बैटर को थिक ही रखना है ताकि मिर्च के ऊपर ये अच्छे से कोट हो पाए। मिर्च पकोड़े का बैटर बनके रेडी हो चुका है। तो अब हम पकोड़े को फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए एक फ्राइंग पैन में हमने ऑलरेडी ऑयल गरम कर लिया है। अब हम इन मिर्च को इस बैटर में डीप करेंगे और इसे इस ऑयल में डाल के फ्राई कर लेंगे।
पकौड़ों को हमें हल्का सा गोल्डन रेड होने तक फ्राई कर लेना है। बारिश के सीज़न में मिर्च पकोड़ा खाने का मज़ा ही कुछ अलग होता है। हमने मिर्च के अंदर जो हल्की फुल्की stuffing भरी है वो भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप इसे आपके घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें बताइए कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। तो पाँच मिनट के बाद ये पकोड़े हल्के से गोल्डन रेड हो चुके हैं। तो चलिए अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये टेस्टी और गर्मा-गर्म मिर्च पकोड़ा आपके चटपटे मूड का मज़ा बढ़ाने के लिए रेडी। ऐसी इंस्टेंट रेसिपीज़ के लिए हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी ये लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank you.